न्यूज़ रूम में इस वक्त मेरी मौजूदगी है। तमाम सहयोगियों से जानने की कोशिश करेंगे कि आखिरकार हरियाणा में आगामी वक्त में किस तरीके से राजनीतिक समीकरण बनते हुए नजर आ रहे हैं। अक्षय मेरे सहयोगी मेरे साथ है। अक्षय, जिस तरीके से anil vij की नाराजगी जग जाहिर है, दूसरी तरफ देखा जाए तो राव इंद्रजीत सिंह बड़ी बगावत करते नजर आ रहे हैं, कहते नजर आ रहे हैं कि दक्षिण हरियाणा मुझे मुख्यमंत्री के तौर पर देखना चाहते हैं। क्या यहाँ पर लोकसभा चुनाव और आगामी विधानसभा चुनाव में बीजेपी को कोई हरियाणा में झटका लगता हुआ नजर आ रहा है?
देखिए बिल्कुल यहाँ पर इस बात की प्रबल संभावनाएं मानी जा रही है, क्योंकि सबसे पहले तो जिस तरीके से यहाँ जेजेपी के साथ बीजेपी का गठबंधन टूटा, उस गठबंधन पर यहाँ जो टूटने का प्रमुख आधार बना वो महेंद्रगढ़ और भिवानी की लोकसभा सीट बना। दस लोकसभा सीटें सूबे में आती हैं और दस लोकसभा सीटों में महज दो लोकसभा सीट, जबकि गौर करेंगे तो जेजेपी के साथ जो गठबंधन बीजेपी का रहा वो लंबे वक्त से रहा है। दो हज़ार उन्नीस में भी कहीं ना कहीं साथ चुनाव लड़ा था, हम चुनाव भी साथ लड़े थे। दो हज़ार उन्नीस में जब राज्य के विधानसभा चुनाव है उसके बाद से संयुक्त रूप से सरकार भी बनाई, जबकि बीजेपी अकेले अपने दम पर बहुमत का जो जादुई आंकड़ा है छियालीस सीटों का उसे पार नहीं कर पाई थी। उसके साथ गठबंधन टूटा और जब गठबंधन टूटा तो यहां पर बात ये निकल के आ रही थी कि कहीं बीजेपी अपने गठबंधन अपने सहयोगी दलों के साथ मिलकर भी अल्पमत में न रह जाए, क्योंकि इकतालीस सीटें वर्तमान में जिस तरीके से बीजेपी के पास हैं और दस सीटें जेजेपी के पास थी, दस विधायक जेजेपी के थे, तो पैंतालीस के भी छियालीस जो यहाँ पर चाहिए थी बहुमत के लिए वो कहीं छिटक ना जाए। लेकिन जोड़ तोड़ करके किसी तरीके से बीजेपी पार करने में यहां कामयाब रही बहुमत के आंकड़े को। लेकिन anil vij की नाराजगी यहां पर सामने आई। जब यहां जो nayab singh saini को यहां मुख्यमंत्री के रूप में आगे किया गया तो vij की नाराजगी देखिए इस कदर थी कि जब उनके नाम का ऐलान हुआ उन्होंने पार्टी मीटिंग यहां छोड़ दी। उसके बाद जब मंत्रिमंडल का विस्तार हुआ उस मीटिंग में भी वे यहां पर anil vij नहीं पहुंचे। तो कुल मिलाकर के एक तो अपने ही पार्टी के वरिष्ठ नेता, आप अगर गौर करेंगे तो मनोहर लाल खट्टर मुख्यमंत्री जरूर रहे बीते दस सालों में, लेकिन दो हज़ार चौदह में जब हरियाणा में विधानसभा चुनाव बीजेपी ने जीता तो प्रबल दावेदार मुख्यमंत्री पद के सबसे पहले anil vij ही थे। उसके बाद जब मनोहर मनोहर लाल खट्टर को पद से हटाया गया तो वरिष्ठता के आधार पर vij भी vij ही मुख्यमंत्री के यहाँ पर दावेदार एक बार फिर से बनते नजर आ रहे थे। ऐसे में अपनी ही पार्टी के एक दिग्गज नेता की नाराजगी साथ में एक मजबूत क्षेत्रीय सहयोगी दल का छिटकना, तो कुल मिलाकर ये बीजेपी पर आगामी आम चुनाव और सूबे में होने वाले आगामी विधानसभा चुनावों में भारी पड़ा।
अक्षय, जिस तरीके से हम देखें राव इंद्रजीत सिंह ये कहते नजर आ रहे हैं कि मेरे साथ कोई मुलाकात नहीं की गई, कोई बात नहीं की गई, कैबिनेट विस्तार के बारे में नहीं बताया गया। दूसरी तरफ anil vij कह रहे हैं कि मुख्यमंत्री यदि मेरे आवास पे आते मैं उनको चाय पिलाता, लेकिन कोई सूचना नहीं दी गई। क्या यहाँ पर जो बीजेपी के शीर्ष नेता हैं उनको कहीं ना कहीं हाई, ये हाईकमान जो है वो साइडलाइन करने की कोशिश कर रहा है?
देखिए बिल्कुल शीर्ष यहाँ पर अगर आप समझेंगे हाईकमान के द्वारा तो वो शीर्ष आता है कहीं ना कहीं उम्र में, जो उम्र में शीर्ष हो जाते हैं। और बीजेपी की पॉलिसी कहती है कि सत्तर से ऊपर वालों को टिकट नहीं मिलेगा, लेकिन साठ से ऊपर भी अगर आप आ जाएंगे तो आपका टिकट जहां पर है वहां से भी काट दिया जाएगा। शिवराज सिंह चौहान बासठ साल की उम्र वर्तमान में है, मुख्यमंत्री थे, चुनाव भी जीता एमपी में बीजेपी ने, एक सौ सीटें जीतने में कामयाब रही, लेकिन मुख्यमंत्री उन्हें नहीं बनाया। अनिल विज लगभग अड़सठ साल उनकी उम्र है, साथ ही राव इंद्रजीत सिंह। तो कुल मिलाकर के जो ये यहाँ पर क्षेत्रीय बड़े नेता है या कहीं की उम्र दराज कुछ हद तक नेता है, उनको जिस तरीके से शीर्ष नेतृत्व की दरकिनार करने की पॉलिसी है, ये बीजेपी पर ही भारी पड़ सकती है। आपने जिक्र किया राव इंद्रजीत सिंह का, इस पर यहाँ अनिल विज ने भी कहीं ना कहीं वही प्रतिक्रिया रखी कि मुझसे कोई बात नहीं की गई, आलाकमान के द्वारा मुझसे कोई भी संपर्क नहीं किया गया। अक्सर हम देखते हैं कि जब भी वरिष्ठ नेता की नाराजगी देखने को मिलती है, उसे राज्यपाल का या राज्यसभा सांसद के लिए पद ऑफर कर दिया जाता है, लेकिन अनिल विज को लेकर भी कोई ऐसी जानकारी सामने नहीं है और साथ ही यहाँ राव इंद्रजीत सिंह को लेकर भी कोई ऐसी जानकारी नहीं मिली।
बिल्कुल, यहाँ पर जिस तरीके से जो बगावती बयान सामने आ रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी के तमाम नेता इस पूरे घटनाक्रम में कहीं ना कहीं अपने आप।